हलो फ्रेंज, प्रीट डिय वाई में आपका स्वागत है और आज हम बनाएंगे कड़ी पत्ते का तेल बालों के लिए ये बालों के लिए बहुत ही गुंकारी होता है तो यहां पर मैंने कुछ खड़ी पत्ते लिए हैं इन्हें मने अच्छे से धो लिया है और फैन के हवा में हम इसे सुखाएंगे हमीने धूप मे नहीं еть अब हम ले रहे हैं एक कटोरी और एक कटोरी में हम पत्ते अच्छे से भ़र यह कटोरी हमारे मेजुमेंट के काम आएगी आप चाहे तो कोई विवर्तन ले सकते हैं अब मैंने यह एक कटोरी यहां कर लिया है अब हम इसे मिक्सर में डालेंगे और इसे पीसने के लिए हम पानी का इस्तिमाल बिल्कुल नहीं करेंगे इसमें हम डालेंगे नारियल का ते जितना भी हमें इसे अच्छे से पीसने के लिए नारियल का तेल चाहिए हम उतना यूज कर सकते हैं मैंने यहां पर एक कटोरी पत्ते के लिए तीर चमच नारियल का तेल लिया है अब हम इसे अच्छे से एक पेस्ट बना देंगे पेस्ट हमारा रेडी है आप देख सकते ह काफी अच्छे से पेश गया है अब चाहें तो नारियल तेल और भी डाल करें से और पारिक पेश सकते हैं अब इसे पेल को बनाने के लिए हम एक हैवी बॉटम बर्तन लेगे इसका बॉटम जो है वो ठीक इसलिए होना चाहिए क्योंकि जब हम यह तेल बनाएंगे तो इसमें हमारे जो पत्ते का मिक्षर है वो जलना नहीं चाहिए तो इसलिए यह थोड़ा वोटा होना चाहिए अब हम इसमें डालेंगे तीन कटोरी नारियल का तेल और हम वही कटोरी यूज करेंगे जिससे हमने पत्तों को मेजर किया था तेल डालने के बाद हम इसमें जो हमने मिक्सर में जो हमारा पेस्ट बनाया था कड़ी पत्ते का हम इसमें वो पेस्ट डाव देंगे और यह जो भी हम तेल बना रही हैं, यह हमें बिलकुल लोः फ्लेम पे बनाना है मेरियम फ्लेम बिलकुल यूज नहीं करनी है, नहीं तो हमारा जो पेस्ट है वो जल जायाएगा और जो कड़ी पत्ते के जो गुण होते हैं, वो उसमें खतम हो जानी है तो मैंने यहाँ पर गैस बिल्कुल धीमी की हुई है और मैं इसमें ये पेस्ट डाल रही हूँ इस तेल को बनने के लिए हमें 10 से 15 मिनट लगते हैं अगर आप जल्दी ही बन कर देंगे तो ये तेल कच्चा रह जाएगा और इसे चेक करने के लिए कि ये पग गया है कि नहीं हम एक ट्रिक यूज करेंगे उसके लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ चार कड़ी पत्ते साबुत कड़ी पत्ते में ले रही हूँ और इन्हें हम इस तेल में डाल देंगे इसके बाद हम इसे धीमी आज पर पकाते रहेंगे और लगता चलाते रहेंगे ये तेल हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है अगर आपके बालों में टैंडरफ है या आपके बाल भूखे रहते हैं तब भी ये हमारे लिए बहुत अच्छा है और बाल लंबे करने के लिए तो ये तेल काफी यूसफुल है आप देख सकते हैं मुझे आज मिनट हो गए हैं और मेरे इस तेल में धीमी आज पर भी थोड़ा थोड़ा उबाल आ गया है अब इसे चेक करने के लिए कि ये पका है कि नहीं हम यह हमने साबुत पत्ते डाले थे हम उसे निकाल लेंगे हम खर्शी में ही उसे निकाल लेंगे और उसे हम हाथ से टच करके देखेंगे कि क्या पत्ता तूट रहा है अगर हमारा पत्ता प्रेक हो रहा है एक्तम अच्छे से कड़क हो गया है तो इसका मतलब हमारा जो तेल है वर तयार है और उस स्टेज पर हम इसे गैस को बंद कर देंगे हमारा तेल वेरी हो चुका है अब हम इसे छान लेंगे छानने के लिए मैंने यहाँ पर एक छानी दी है और छानी के ऊपर मैं एक मसलिन क्लोथ यानि की मलमल का कपड़ा ले रही हूँ यह हम लगाएंगे और इसमें हम यह हमारा जो तेल वन गया है इसमें से इसे छान लेंगे यह तेल आप अपने बालों में हफ़ते में दो बार लगा सकते हैं और लगा कर इसे एक घंटा रखने के बाद आप वोश करें तो आपको इसके बहुत ही अच्छे लाक में लेंगे अब देखिए अब हम इसे अच्छे से मिचोड लेंगे अपने में हम इसे बांद कर अच्छे से इस ओल को मिचोड लेंगे आप देख सकते हैं कि ऑइल का जो कलर है वो बहुत अच्छा ग्रीन कलर आया है अगर हम टेज आज कर तेल बनाते हैं तो उसका जो कलर है वो पूरा खराब हो जाता है और ऑइल के जो बून है वो भी नच्ट हो जाते हैं तो आप याद रखिएगा कि बिल्कुल धीनी आज पर हमें यह तेल बनाना है अब हम इसे पूरा अच्छे से निचोड लेंगे और जो हमारा जो यह वेस्ट बचेगा इसे हम फैकेंगे नहीं इसे भी हम यूज कर सकते हैं यह देखिए कितना अच्छा हरे रंग का यह तेल बन गया है इसे हम बॉटल में भरकर रख सकते हैं चाहे आप ऑल की बॉटल में भर लें मैंने यहां करें काच की बॉटल ही है और उसमे मैंने इसे भर लिया है यह तेल हम लंबे समय तक यूज कर सकते हैं और जो हमारा जो baste बचा था उसे भी हम एक hair mask की तरह बालों में लगा सकते हैं इसमें आप चाहे तो दही mix कर लें या फिर अगर आप महन्दी लगाते हैं तो उसमें भी इस mixture को आद यूज़ कर सकते हैं और चाहे तो इसे फ्रिज में सेफ करके रख सकते हैं एक हफ़ते के अंदर अंदर इसे आपको यूज़ करना है अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो मेरे चानल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू